नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अक्षय तृतीया, जो बेहद ही शुभ दिन होता है। इस दिन आप नमक के कुछ अचूक उपाय करेंगे तो आपको जीवन में भरपूर आनंद प्राप्त होगा। जीवन में आने वाले हर संकट, हर दुख को दूर कर सकते हैं। आपको बता दें, अक्षय तृतीया वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। इस दिन दान का भी विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन किया गया शुभ कार्य जरूर ही सफल होता है। अक्षय यानी जिसका कभी क्षय न हो वह अक्षय कहलाता है। यह उपाय आप अक्षय तृतीया के पूरा दिन किसी भी समय कर सकते हैं, क्योंकि यह सिद्ध मुहूर्त होता है। इसमें किसी भी तरह का मुहूर्त निकालने की आवश्यकता नहीं है। इस दिन सोना चांदी की खरीदारी विशेष फलदायी होती है, परंतु आप अगर सोना चांदी नहीं खरीद सकते हैं तो इस दिन आप अपने घर के लिए एक नमक का पैकेट जरूर खरीद लाएं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन नमक खरीदने से ग्रह आपके अनुकूल होते हैं। साथ ही इस दिन अगर आप अपने किचन के लिए अनाज या खाना बनाने वाली कोई भी वस्तु खरीद कर घर लाते हैं तो आपके जीवन में धन्य दान की कभी भी कमी नहीं रहती है और समृद्धि के मार्ग खुलते हैं। इसके अलावा यदि इस दिन आप किसी मंदिर में भी नमक का दान करते हैं तो आपको सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इससे राहु और शनि भी शांत होते हैं। अब आपको एक और अचूक उपाय बता रही हूँ। इसमें आप नमक ले लें और आपके घर में जितने भी कोने हों वहाँ पर आपको नमक वाला पानी यानी एक कटोरी में पानी लेके उसमें थोड़ा सा नमक मिला लें। अब उस पानी को घर के हर कोने में छिड़क देना है। ऐसा करने से घर में किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा हो या किया कराया हो समाप्त हो जाएगा और आपका भाग्य भी चमकेगा। हर कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आपके घर में वास्तु दोष हो तो आप शीशे के प्याले में नमक भरकर शौचालय या स्नान घर में रख दें। इससे वास्तु दोष दूर होता है। इसका कारण यह है कि नमक और शीशा दोनों ही राहु के वस्तु हैं और राहु नकारात्मक प्रभाव को दूर करने का काम करते हैं। इससे घर में सुख समृद्धि भी आती है। आपको बता दें कि यदि आप राहु और केतु के अशुभ प्रभावों से परेशान हैं तो आप रात को सोते समय पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर हाथ पैर धोएं। ऐसा करने से तनाव दूर होता है और नींद भी अच्छी आती है और साथ ही राहु केतु भी शांत रहते हैं। अगर आपके घर पर किसी तरह का नज़र दोष या बुरी शक्तियां प्रवेश कर चुकी हों तो आपको डली वाला नमक लेना है और इसे लाल रंग के कपड़े में बांधकर घर के मुख्य द्वार पर लटकाने से घर में किसी बुरी ताकत का प्रवेश नहीं होता है।
अगर आपका कारोबार ठप चल रहा है तो इस उपाय को आप अपने व्यापार स्थल पर मुख्य द्वार या तिजोरी के ऊपर लटका कर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।